हलो एव्रिवन कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उमीड है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं भई करनी भी क्याओ REALLY करनी है तो चलो इस पढ़ाई के सफर को थोड़ा सा आसान बनाते हैं आप और हम बिटकर तो बच्चे लोग मैं हूँ विजरता आपकी बालाजी टीचर और हम यहाँ पर बात कर रहे थे अपने चाप्टर के बारे में वंशागती तता विविद्दा के सिधान जिसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल्स ओफ इन्हारिटेंस एंड वेरियेशन बहुत ही इंट्रोस्टिंग सा टॉपिक आज हम डिसकर्स करना जा रहे हैं ठीक है बहुत इंट्रोस्टिंग सा क्या बात करेंगे चौनओ पहले से क्योesto रिविषम देखेंगे लेकिन उसे पहले जानों कि आज हम को क्या बात करना यह हम आनुवंशिक विकारों के बारे में आज बात करेंगे तो लास्ट क्लास में हमने क्या देखा था हमने बात करी थी वज्शावली विचलेशन के ब ठीके पिदिगरी एनालसेस बोला जाता है इसको ठीके इसके साथ साथ इसको और क्या बोलते हैं इसको हम वंश व्रिक्ष भी बोलते हैं क्या बोलते हैं वंश व्रिक्ष जो किसले कार्रे करता है यह कार्रे करता है आपका कि कोई भी आनुवंशिक बिमारी है है ना कोई भी अनुवशी, विकार है या बिमारी है उसका पता लगाने के लिए जो सदियों से बहुत तो पिडियों से एक पर्टिकॉल फैंज बारे में चली आ रही है तो उसके बारे पता लगाने का काम यह वंशावलीayan करता है एक पर्टिकॉलर लक्षण के बारे में अगर हम बोले तो किसके लिए एक particular लक्षण के बारे में ठीक है particular लक्षण के बारे में अगर हम बात करें तो उसके लिए यह काम करता है जो एक generation से दूसरे generation में या दूसरे वंच में जा रहा है ठीक इतनी हमने बात करें थी जहां पर हमने देखा था कि भाई यह इस तरीके से अगर कुछ बना हुआ होता है color दूसरा ले लेता है चलो कैसे हमने का था यह क्या है एक नर होता है है ना और और क्या बात करते हैं अब इन दोनों के अगर शादी हो जाएगी तो इन दोनों की शादी कैसे दिखाएंगे हम इनके बीच में एक लाइन बना कर कैसे दिखाएंगे इस तरीके से लाइन बना के क्या दिखाएंगे इनकी शादी हो गई है बच्चे दिखाएंगे तो ऐसे दिखाएंगे बच्चे दिखाएंगे तो ऐसे दिखाएंगे कि भाईया एक लड़का है एक लड़की है ठीके और जिसमें विकार दिखाना होगा जिसमें अगर विकार दिखाना होगा कोई बिमारी है उसके अंदर हमने कहा था हम रायता फेला देंगे इस तरीके से ठीके अगर पांच संत हो दिखा देंगे हम दो लाइन इस तरीके से तो ऐसे बहुत सारी बाते हमने करी ती और हाँ जिन innovative हो गई है उनको हमने क्या बोलता ऐसी दिखाएंगे यहाज गए है तो यह सारे सारी बात क्या वंच ब्रद रहने की वंच बंद रहने की जो आफधारना थी उसके बारे में बात हुई थी फिर मेंडल के कारे की पुनेखोच के बाद क्या हुआ कि मानव के लक्षण के प्रतिरूप है ना मानव के लक्षण के प्रतिरूपों की वंशागती के विशलेशन की बात की परंपरा को start किया गया इस पस्ट है कि मटर के पौदे और अन्य जीवों के लिए किये गए तुल्लार्थ संकर प्रयोग मानव में संभव नहीं है ठीक है कि बहुगे सब्सक्राइक के पौदे में जरूरी है जरूरी की मानव में भी हो नहीं न अब मत्र का पौदा वह यह मत्र का पौदा है मानव मानव है अब जो मानव के अंदर बिमारी आए क्या वो मत्र के पौदे में होंगी नहीं होंगी और जो मत्र के पौदे मिमारी है वो मानव में होंगी नहीं आगे बढ़ जाते हैं इसलिए विकल्प रह जाता है कि विशेश लक्षण की वंश्यकति के संबंद में वंश के इतिहास का क्या मतलब वर्णन किया जाए है ना बात की जाए कई पीडियों तक जारी लक्षणों के ऐसे विश्लेशन को वंश्यावली विश्लेशन कहते हैं मैंने क्या बता था कि एक पीडिय से दूसर्य पीडियों जा रहा है दूसरे दोस dizer 59 यह, शकूवली विश्लेशन कहते हैं इस प्रक्रिया में बशवर रिख्ष या फैमिली ट्री में एक विशेश लक्षण की पीड़ी दर पीडी विश्लेशन किया जाता है क्या सह कि बो कि अपनी फैमिल्यत्री बना के लाओ उसमें बच्चे क्या करते हैं tip कि फोटो आ खर्शनारी फोटोण प्रचेश कर डितने पद दादी-फोटो फॉटो में यही फैमिली ट्री एक्चुली में यही हुआ लेकिन बस बात यहां पर है इस्पेशल लक्षण की बात कर रहे हैं कि एक वंशे दूसरे वंश में लक्षण कैसे ट्रेवल कर रहा है बस इतनी सी बात है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं अब हमारे पास एक और चीज आती है अनुवंशिक क्या लक्षण और अनुवंशिक विकार यह दो चीज आती हैं यहापर जो फड़ा बढ़ से इनको भी जाल लेते हैं तो अगर मैं अनुवंशिक लक्षण की बात करती हूं तो किसी भी जनक के जो लक्षण है जो संतिती में पीड़ी तर पीड़ी आगे वो क्या हो रहे संतिती में पीडी दर पीडी जा रहे हैं है ना पीडी दर पीडी जा रहे हैं या आगे बढ़ रहे हैं उसको क्या कहते हैं आनुवंशिक लक्षण कहते हैं इसको क्या बोला हमने आनुवंशिक लक्षण क्या बोला हमने इसको अनुवक्षिक लक्षन बोला ठीक है कि यह पीडी दर पीडी क्या हो रहे है संत्यति में लक्षन पास हो रहे है ठीक है यह तो लक्षन की बात दोगे लेकिन अगर वे विकार की बात करती हूं तो यह विकार है यह वो विकार है विकार की बात करती हूं तो ये वे विकार है जो पीड़ी दर पीड़ी जो पीड़ी दर पीड़ी क्या हो रहे है संत्यति में आगे बढ़ रहे हैं या आगे जा रहे हैं दोनोगी चीज़ कर सकते हो ठीक है अब ये जो होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं यहाँ पर ये जो विकार है विकार क्या है कि भई ये हमने बोला संत्यति में ये पीड़ी दर पीड़ी जा रहे हैं लेकिन अब ये जो विकार हैं दो प्रकार की बिमारिया आगे बढ़ रहे हैं तो कौन से हैं दो प्र ठीक है एक तो यह आगया हमारे पास दूसरा क्या आगया गुण सूत्रिये गुण सूत्रिये विकार ठीक है यह दो तरीके के विकार यहाँ पर हमको देखने को मिले मेंडल यह विकार याने की जो मेंडल ने विकार निकाला और गुण सूत्रिये विकार याने की जो गुण सूत्र के ओपर विकार याने की क्रोमोजोमल डिसाउडर की आपर बात हुई है ठीक है इतनी बात कितने बच्चों क्लियर हो गई है यह मुझे बता दो फटा फट से थमसब करो ताकि मुझे समझ में आ जाए कि आप लोगों को समझ में आ गया है जल्दी जल्दी भाई जल्दी चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं देखो इसको ऐसे समझो कि हमें पता है यह एक सेल है ठीक है कोशिका में हमको पता है क्या होता है केंदरक होता है यह क्या आपका गुर्ण सूत्र, ठीक, अब यह जो गुर्ण सूत्र है, हमें पता है, इस गुर्ण सूत्र के अंदर DNA होता है, हमें पता है, इसके अंदर DNA है, लो जी, DNA आगिया इसके अंदर, गुर्ण सूत्र के अंदर क्या है, लो यहां लिख देते हैं, ताकि बिल्कुल कन्फियूजन न ____RP Touky अब लेगनय तो डियेयन नै यह क्या होते है इसमें छोटे छोटे, खंड होते हैं छोटे, च्hem His पेनल है ना छोटे the the इसमें पेनल क्या कहलाते हो जीन कहलाते है रिपार मेरिया निंजन कि जिन सब्सक्राइब कि क्रोमोजोम कंट करते हैं ओसलिए है यह उसे गजिस और है नहीं सब्सक्राय। और यहां पर बेसिक लिए हम बात यह कर रहे थे कि यह जो अनुवनशिक विकार है यह कैसे होते हैं ठीके कैसे होते हैं तो ऐसे होता है ऐसे इसको समझा जाता है चलो अब अज़ते अनुवंशिक विकार पे जो हम अभी तक बात कर रहे थे चलो अब यह जो अनुवंशिक विकार है हमने क्या बोला दो तरीके के होते हैं ठीके हमने क्या कहा कैसे होते हैं दो तरीके के पहला हमने क्या बोला मैंडलिय विकार की बात करें मैंडलिय विकार ठीक है पहला हमने बोला मैंडलिय विकार दूसरा क्या बोला हमने दूसरा हमने बोला भाई क्रोमोजोमल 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 विकार ठीक, इस क्रोमोसोमल विकार को हमने दूसरा नाम क्या दिया था, गुण सूत्रिय, गुण सूत्रिय विकार, है न, गुण सूत्रिय विकार, ठीक है, मेंडलिय विकार और क्रोमोसोमल विकार बोल दो, या फिर गुण सूत्रिय विकार बोल दो, बाते किये, चलो, फिर अगर मैं में बैंडलिय विकार की बात करती हूँ तो चल इसको ऐसे समझते हैं कि हम क्या कहते हैं ये मेंडलिय विकार क्या है? ये एक gene पे खराबी होने से खराबी हो जाए ठीक है? gene बोल दो या फिर DNA बोल दो क्योंकि ultimately चीज तो एक ही हो रही है न? यहां पर जाते हैं जैसे की की चलो समझो कि हमने कहा कि इस तरीके सेह क्या होते हैं यहां हमारे पास ए है और एक इसाथ हमारे पास यहांց पर बदलाव आ गया है तो यह क्या है आपका मेंडलिय विकार कहलाएगा ठीक है वहीं अगर मैं क्रोमोजोमल विकार की बात करती हूं तो हमको पता है कि वहीं क्रोमोजोम के अंदर क्या होते हैं डीने होते हैं है ना इसके अंदर क्या है डीने है और मनुष्य में कितने मनुष् जोड़े होते हैं 23 जोड़े याने की 46 गुर्सूत्र कितने 46 गुर्सूत्र तो यहां पर क्या होता है यहां पर जो क्रोमोजोम की संख्या होती है यहां पर जो क्रोमोजोम की संख्या है जो क्रोमोजोम की संख्या है उसमें क्या आ रही है कमी आ रही है या फिर अधिकता आ र कमी आ रही है या अधिकता आ रही है यह क्या है क्रोमोजोमल विकार है क्रोमोजोम यह तो एक बढ़ जाएगा अगर बढ़ जाएगा यानि कि 46 6 प्लस 1 हो गिया, है ना, अगर मैं बढ़ने की बाद बोलूंगी तो अधिक्ता में क्या होगा, 46 प्लस 1 आजाएगा और कमी की बाद बोलूंगी तो कितना होगा, यह कितना जाएगा, 46 माननस 1, तो यहां 45 हो जाएगा, है ना, और यहाँ पर 47 तो यहाँ का इसका must सा एक बढ़िया सा एक्जेम्पल के है एनुपलोईटी ठीक है? जिसके बारे में हम अभी आगे चलके बात करेंगे इतनी बात कितने बच्चे को clear हो गई है मुझे फड़ा फड़ से बता दो ताकि इसको हम और आगे बढ़ा सके फड़ा फड़ से बिना किसी देरी के बता दो मुझे लगता है सब पो clear है ठीक है? चालो, very good आगे बढ़ जाते हैं अब आता है भाईया उत्परिवर्तन तो यह जो उत्परिवर्तन है इसको हम क्या बोलते हैं? mutation ठीक है? जिसका मतलब क्या होता है? जिसका मतलब होता है किसी भी क्या? जीम में कोई सा बदलाव आ जाना change आ जाना ठीक है? उसको हम क्या बोल रहे हैं? उत्परिवर्तन बोल रहे हैं ये क्या होता है ये आपका क्या होता है मेंडलिय विकार ये क्या होता है मेंडलिय विकार तो अब बात करेंगे भाई ये जो मेंडलिय विकार होता है ये होता है दो तरीके का ठीक है अभी तक हमने पढ़ाता गई अनुवंचिक विकार दो तरीके के है मेंडलिय और क्रोमोसोमल अब हम इसकी बात कर रहे हैं मेंडलिय विकार की बात कर रहे हैं जहां पर उत्त परिवर्तन देख रहे हैं हम ठीक है तो हम ने क्या बोला दो प्रकार का है कौन सा है अलिंग अलिंग सहलगन विकार अलिंग सहलगन विकार ठीक है और यहां क्या है लिंग सहलगन विकार ठीक है चलो जी ठीक है अब यह जो a link सहलगन विकार है इसको हम क्या बोलते हैं यह आपके हो गए autosomal disorder क्या हो गई यह autosomal disorder वहीं अगर मैं link सहलगन की बात कर रही हूँ तो यह क्या हो गई sex linked disorder क्या हो गई यह sex linked disorder हो गई ठीक है अब यहां पर क्या होता है अलिंग से लगने याने की जब मैं अलिंग की बात कर रही हूं तो हमको पता है कि यहां पर मनुष्य में क्या होता है हाँ अगर हम मैं मनुष्य की बात करती हूं तो हमने बात करी मनुष्य में 23 जोड़े होते हैं कितने होते हैं 23 जोड़े होते हैं हमने यह देखा ठीके तो यहाँ पर जो 23 जोड़े हैं तो हमने कहा कि भई क्या है इन 23 जोड़ों में से अगर मैं नर और मादा दोनों की बात करती हूं तो नर के पास आपका xy है, मादा के पास xx है a link सहलगन a link कौन से होते है link मतलब कि बई जो decide कर रहे है कि लड़का या लड़की होगी वहाँ पर उसकी बात हो रही है और a link का मतलब जो नहीं decide कर रहे है ऐसे विकार जो ऐसे chromosome के उपर होते हैं जो decide नहीं कर पाते हैं ठीक है, यहाँ पर ये बात हो रही है तो यहाँ पर क्या हो रहा है एक से लेकर जो बाइस जोड़ा है यहाँ पर एक से लेकर जो बाइस जोड़े हैं वो क्या होते हैं a link होते हैं है ना, यानिके क्या होगा है वो auto zoom होते हैं वो ठीक है ओटोजोम होते हैं तो यहां पर मैं कहूं कि भाई यह X क्या है हमारा अलिंग है यह जो X है यह अलिंग है और यह जो Y है वो क्या है लिंग है ठीक है यह X क्या है तीनो अलिंग क्रोमोजोम है यह क्या है लिंग क्रोमोजोम है तो यहां पर क्या है भाई यहां जो यह यहाँ पर यह जो disease हो रही है वो किस पे हो रही है अलिंग पे हो रही है ठीक है किस पे हो रही है अलिंग पे हो रही है यानि कि यहाँ जो यह क्रोमोजोम है इसके अंदर क्या है DNA है यहाँ पर जो DNA है इसमें क्या आ रही है कुछ खराबी या गड़बड हो रही है ठीक है यह जो अलेंग क्रोमोजोम है उनकी बास चल रही है याने की एक से लेके 22 हमें पता 23 जोड़े होते हैं ठीक है तो 23 जोड़े याने की 22 प्लस 1 है ना तो यहाँ पर इस एक को छोड़के क्योंकि एक क्या है यह तो नर में है ना है ना वाकिन नर में क्या है अगर मादा में मात करें तो मादा में तो 23 के 23 हो गए है पर जब नर की बात करेंगे तो नर में क्या है यह 22 जोड़े हो जाते हैं है ना चलो फिर अगर मैं लिंक स यहां पर क्या होता है अगर मैं कहूं जो मादा है मादा हमें पता है एक्स एक्स है ठीके और अगर मैं नर की बात करती हूं नर के पास क्या है एक्स वाई है अगर इसको ब्रेक करेंगे तो कोई फायदा ही नहीं है एक्स एक्स ही आएगा इसको करेंगे तो दो मिलेंगे हमको एक X मिलेगा एक Y मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर जो X है हमारे पास यहाँ पर जो X है वो क्या है अगर मैं X की बात करती हूँ X क्या है link सहलग नविकार है ठीक है और Y में क्या हो रहा है जो Y है Y में खराबी हो रही है खराबी या फिर गड़बड हो रही है ठीक है और यह इसके साथ मिलके यह इसके साथ मिलके Y क्या कर रहा है link सहलग नविकार बना रहा है विकार बनाता है ठीक है ठीक है न हाँ तो यहां पर क्या है वाइडिसाइड कर रहा है ठीक है क्योंकि वह क्या है यहां पर हम लिंग सहलगन की यानि कि जो डेखो बेसिकली समझो की लिंग सहलगन की यानि की जो कैसे क्या बोले की जो लिंग सहलगन यानि की जो लिंग जो गुर्शूतर है उसके साथ लगन लग रहा है तो भया y के साथ यहां x है तो यहां दें की a link है है ना चलो अब सछे पहले हमारे पास है क्या है mandaliyy vikar जिसको जीनी vikar कहते है ठीक तो यहां पर क्या होता है यह वो vikar है यह वो vikar है जो एकल जीन जो एकल जीन में क्या करता है परिवर्तन कारण उत्वपन होते हैं ठीक है वो क्या कहलाते हैं मेंडल ये विकार कहलाते हैं या जीन ये विकार कहलाते हैं कि ऐसे विकार जो एकल जीन में परिवर्तन के कारण उत्वपन होते हैं याने कि सिर्फ और सिर्फ एक ही जीन में सिर्फ और सिर्फ एक ही जीन में ये विकार हो रहा है और इस वैसे ये क्या हो गए? उत्पन हो गए कई सारे जीनों की जरूरत ही नहीं पड़ी कई सारे जीनों की जरूरत ही नहीं पड़ी एक ही जीन ने सारा काम खराब कर दिया हा? चलो फिर आता है गुर्षूत्रिये विकार दूसरा ठीक है तो भाई गुर्षूत्रिये विकार में आप क्या बोलोगे यह क्या है गुर्षूत्रों की गुर्षूत्रों की असमानने तह मतलब की कमी या अधिक्ता कमी या फिर अधिक्ता के कारण यह विकार उत्पन्य होता है यह जो है विकार उत्पन्य होता है जिसको हम क्या बोलता है गुर्षूत्रिये विकार कहते हैं ठीक है इत्ती बाद सबको क्लियर है ना हो गई सबको क्लियर बताओ चलो बड़ी आये क्लियर हो गई है ना लेकिन मेंडली है विकार को जानने से पहले आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है क्या जानना ज़रूरी है कि मेंडल जी कौन थे पता है न आप लोगो हां नहीं पता है नहीं पता है तो वहीं होमवक में कि पता करके आओगे ठीक है तो अगर हम मेंडली विकारों की बात करते हैं तो मेंडली विकारों की जो वंशागती के उधारन को हम किसी भी परिवार के में वंचावली वंचावली विशलेशन द्वारा खोजा जा सकता है ठीक है कि वंचावली विशलेशन से हम किसी के जो है किसी परिवार की जो है न क्या बोलते हैं उसको विकार उसको हम खोज सकते हैं ठीक है फिर क्या लिखेंगे में देलिये विकारों में क्या होता है अगर हम यहां पर मेंदलिये विकारों की बात करते हैं तो मेंदलिये विकारों में सर्व विधित सर्व विधित उधारन क्या ह उदाहरन क्या क्या आते हैं हां बताओ जल्दी से हीमोफीलिया आ गया है सबसे पहले ठीक है क्या गया हीमोफीलिया ओके हमारे पास आता है हीमोफीलिया ठीक है हीमोफीलिया के बाद क्या रहा है सिस्टिक फैब्रोसिस ठीक है फिर क्या रहा है मरपस cystic fribrosis ठीक है cystic fibrosis फिर क्या आता है phenyl ketonuria phenyl क्या phenyl ketonuria ketonuria और इसके साथ साथ एक और आता है जिसे हम क्या कहते हैं दात्र इसे हम क्या कहते हैं दात्र अरक्तता दात्र कोशी का अरक्तता दात्र कोशी का अरक्तता जिसको हम sickle cell अनिमिय बोलते हैं अरक्तता ठीक है तो ये कुछ ऐसे example है जो इसमें आते हैं और जिनको हम पढ़ सकते हैं ठीक है इतनी बात सब बच्चों को clear कि ये उधारनों के बारे में हम बात कर रहे हैं कि ये सब क्या है उधारन है इसके ठीक चलो ठीक है अब यहाँ पे ये भी बताना बहुत जादा जरूरी है आपको भ प्रभावे और क्या है अप्रभावी दोनों तरीके के है ये ठीक है अब यहाँ पर क्या होता है कि भाई क्रोमोजोम आधारित भी हो सकते हैं है ना हो सकते हैं तो यह clear है बिल्कुल भाई कि जो X लगन अप्रभावी लक्षन है उसका वाहक कौन है? मादा है ठीक है? उसको आगे लिख ले क्या? चलो आगे लिख लेते हैं कि जो X लगन इसे से लिख देते हैं कि जो X लगन क्या है? X लगन अप्रभावी अप्रभावी लक्षन है ठीक है? इसकी वाहक कौन है? इसकी वाहक कौन है? मादा है ठीक है? और जो है इसकी लक्षन कौन है? सॉरी जो है जो X लगन अप्रभावी लक्षन की वाहक मादा है ठीक है? और इससे ही मादा से किसको जाता है मादा से किसको मिलेगा जो नर संतती होती है जो नर संतती होती है उसको मिलता है ये ठीके तो इसको हम कैसे देख सकते हैं इसको कैसे देख सकते हैं कि भाईया एक स्वस्त नर है स्वस्त नर है हमारे पास एक ठीक है इसके पास क्या है xy है और एक ग्रसित नर है ठीक है तो इसके पास क्या है इसके पास भी xy है ठीक यहाँ पर क्या है एक यहाँ पर क्या है यहाँ पर क्या है ग्रसित ने स्वस्त मादा है यहाँ स्वस्त मादा इसके पास क्या है xx है ठीक है और यहाँ क्या है ग्रसि मादा इसके पास क्या है X X है तो यहां पर क्या होता है देखो समझने वाली बात यह है कि अगर हम स्वस्त की बात कर रहे हैं तो ना X पे कुछ होगा ना Y पे कुछ होगा दोनों पे कुछ नहीं होगा बेकुल इसी तरीके से अगर मादा की बात है तो ना X पे होगा ना X पे ह लक्षन यानि कि यह आप्रभावी है लक्षन है लेकिन अपने आपको दिखाएगा नहीं लक्षन है लेकिन अपने आपको दिखाएगा नहीं तो एक्स लगन आप्रभावी लक्षन की वहां कौन है मादा है ठीक है तो यह एक्स पर मिलेगा हमको ठीक वहीं अगर ग्रसित मा को शो कर रहा है तो भाई यहां पर यह अप्रभावी हो गया इत्ति बात क्लियर है ना चलो फिर क्लियर तो आगे बढ़ जाते हैं है ना अब आता ही मो अच्छा ही मोफिली आ गया इसके बाद लेकिन उससे पहले हमें एक चीज और जानने जरूए थी वही अनुवंशिक वि विकार को जानना बहुत जादा जरूरी है ठीक है घीए ठीक है तो हमने बी मेंदल होते हैं ठीक है एक तो मेंडली हो गए जिसके बारे में हमने अभी अभी पढ़ाए है ना मेंडली विकार के बारे में अभी पढ़ाए हमने है ना और दूसरा क्या हो गया क्रोमो सोमल क्रोमो सोमल विकार ठीक है तो अगर मैंने में बेंडली विकार के बारे में आपको बताया है अभी ठीके बेंडली विकार के बारे में बताया है तो यहाँ पर यह जानना ज़रूरी है कि भाईया यह जीन और डिने दोनों में चेंज आ सकता है यहाँ बदलावा सकता है ठीके और इससे क्या होगा अलग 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 विकार होते हैं, क्या होते हैं, अलग अलग विकार होते हैं, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखना बहुत जादा जरूरी है, अब यहां जो विकार होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं, वो जानना बहुत जादा जरूरी है, सबसे पहले हमारे पास क्या आता ह हेमोफिलिया आता है ठीक है नमबर वन पर हम किसको उठाते हैं हीमोफिलिया ठीक है नमबर दो पर हमारे पास क्या आता है वन नांदता ठीक है वन नांदता ठीक है वन नांदता ठीक है यह दोनों आगे नमबर तीन पर हमारे पास क्या आता है नमबर तीन पर हमारे पास आता दात्र कोशिका अरक्तता ठीक है नमबर तीन पर आ गया चार पर गया फिनाइल के टो नूरिया आ जाता है चार पर फिनाइल किटो नूरिया ठीक है यह आ गया आपका चार नमबर पर और पांचवे नमबर पर आपके पास आता है ठीक है तो इस तरीके से पांच आपके पास मेंडलिय विकार आ जाते हैं तो जिसमें से अगर हमने जो नीले रंग से लिखा है ठीक है जो नीले रंग से हमने यहाँ पर कौन है हीमोफीलिय और वर्णान दिता ये दोनों हमारे पास है एक्स लिंग सहलगन अप्रभावी विकार अच्छा प्रभावी विकार प्रभावी विकार ठीक है फिर लाज के जो तीन है ये तीन क्या है आपके ये हैं अलिंग क्रोमोजोमल आ प्रभावी विकार ठीक है दोनों ये प्रभावी विकार ठीक है चलो यहां तक क्लीर ना प्रभावी विकार ये यह क्या एक्स लिंग सहलगन है और ये अलिंग क्रोमोजोमल है ठीक है तो यहां पर हमको पास चीज़े पढ़ने हैं इतनी बास सब बच्चों को clear जल्दी बताईए clear होगे ने इतनी बात सबको है ना कोई doubt तो नहीं है किसी को हाँ ठीक है ना चलो फिर अब आजाते हैं भाईया हम hemophilia के उपर मैंडेलिये विकार आगिया हमारा ठीक है अब आजाते हैं हीमोफीलिया के उपर ठीक है हीमोफीलिया तो अगर मैं हीमोफीलिया की बात करती हूँ तो हीमोफीलिया को क्या बोलते हैं रॉयल डिजीज बोलते हैं रॉयल डिजीज बोलते हैं क्यों बोलते हैं इसको रॉयल डिजीज हां कौन बता सकता है कि इसको रॉयल डिजीज क्यों बोलते हैं क्योंकि ये किसी दानी के किसमें पाई गई थी हां खांदान में पाई गई थी ठीक है ना ठीक है तो ये क्या है क्या बताए था मैंने यहां पर भी, हाँ, कि कहा गया, यहां भी बताए था न देखो, कि यह क्या X-link, sehlagn, anaprabhaavii, विकार होता है, थीक है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे कि पर यह जो royal disease है, यह क्या है, X, X-link, link, लिंग सहलगन अप्रभावी विकार ठीक है यह क्या होता है एक्स लिंग सहलगन अप्रभावी विकार होता है ठीक है चलो ठीक है अब यहाँ पर कैसे समझते हैं हम यह देखो अगर मैं कहती हूँ कि यह क्या है गुर्षूत्र है ठीक है यह क्या है एक गुर्षूत्र है इस डियेने है यह जो गुर्ण सूत्र है इसमें यह जो गुर्ण सूत्र है इसके अंदर क्या मौज़ूद है डियेने है ठीक है डियेने है अब यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर जब वे ने कहा कि गुर्ण सूत्र के अंदर डियेने है तो यहाँ पर एक डियेने में खराबी आ स तो दो रवाचा कुछ भी हो सकती है, तो यहाँ पर जब यह आ जाएगी, तो यहाँ पर क्या होगा, यह जो लक्षन की बात कर रहे हैं हम, अप्रभावी लक्षन, यह असानी से नहीं दिखता है, यह असानी से नहीं दिखता है, ठीक है, यह क्या होगा, यह असानी से नहीं नजर आएगा इस चीज को याद रखना ठीक है अब यहां पर क्या होता है कि जब यहां पर DNA में गरबड़ी हो रही है तो यहां इसके लक्षन कैसे दिखेंगे कि भाई जो रुधीर है याने कि जो हमारा खून है ठीक है तो जब चोट लगती है तो आप लोगों ने देखा ह कि यहां चोट लगे तो थोड़े दाएंबाइन भाएत करेंगे तुटे यहां पर बलड होता है वो क्या होता है ठीके दूसरा क्या होगा यहाँ पर एक और चीज होती है क्या होती है जो रुधिर है है ना जो रुधिर का थक्का है ठीके इसको बनाने वाला जो प्रोटीन है इसको बनाने वाला जो प्रोटीन है ठीके इसमें क्या हो रहा है इसका जो जीन है वो क्या हो रहा है प्रभावि होता है ठीक है इतनी बात क्लियर कि भाया जीन इसको बनाने वाला जो क्या बोलते है प्रोटीन है उसका जीन है वो भी प्रभावित हो रहा है और साथ-साथ यहां पर पर क्या होती है जो मादा होती है वो ज्यादातर क्या होती है वो ज्यादातर रोग वाहक पाई जाती है यह क्या होती है रोग वाहक पाई जाती है ठीक है मतलब कि यह रोग की वाहक है यह रोग को फैला रही है यहां पर ठीक है फिर अगर मैं नर्ग की बात करती हूं ठीक है तो दनर चलो चलो इसको ऐसे समझो धेले चेपय रोग वहाग है अब आदा के पास किया होता है दो एक्स होते है तो यहाँ रोग ग्रसित है ये हमें मालूम है रोग ग्रसित है ये है ना रोग ग्रसित है इसके एक जीन में खराबी आ गई है यहाँ पर ठीके तो जब हमने बोला ये रोग ग्रसित हो गई है ओके ये कैसे मिले कि भई एक्स एक्स इसको एक्स को ठीक है, याने कि क्या हो गया, यहाँ पर क्या हो गया, यह ग्रसित हो जाएगा, अगर यहाँ पर खराबी आ गई है तो, यहाँ पर खराबी आ गई है तो क्या हो गया, यह ग्रसित हो जाएगा, और यह भी रोग ग्रसित हो जाएगी, ठीक है, यह भी रोग ग्रसित हो गई, क यह देखो यह रही मादा आपकी और यह क्या रहा नर मादा के पास क्या है एकस एकस है नर के पास क्या है एकस वाई है यहाँ पर हमने क्या बोला कि एक इसमें खराबी आ गई है वो क्या है एकस वाई नॉर्मल है ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा कि इसकी पहले इसके साथ कर ठीक अब दूसरे के कराते हैं यह वाला जो X है हमने इसकी इसके साथ कराई हमें X X मिला और यही वाला इसके साथ कराई X Y मिला जाने कि यह दोनों जो क्या मिले हमको यहां पर यहां पर यह एक्स है ठीक है यह दोनों क्या है रोग रुको एक रोग वाहक है और एक रोग ग्रसित है है ना ये क्या है आपका रोग वाहक हमने क्या बोला मादा क्या होती है रोग वाहक होती है और नर क्या होता है रोग ग्रसित होता है यहां विचारे नर के साथ बहुत बड़ी चोट हो जाती है कि मादा वाहक रहेगी और जो नर है वो ग्रसित हो जाएगा फिर बात अगर यहां आती है तो यह दोनों कैसे हैं बिल्कुल सामानने हैं इनमें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है इतनी बाद सबचों को clear है ना क्लियर होगे इतनी बाद सब बच्चों को चलो बहुत बढ़िया आगे बढ़ते हैं अब देखो टेक्स क्या बोलता है टेक्स को समझ लो कि इस लिंग सहलग ने रोग वाहक रोग का व्यापक अध्यन हो चुका है इसको बहुत जादा पढ़ा जा चुका है इसमें यहां पर क्या हो रहा है का एक एकवर प्रोटीन शंकला का एंश मात्र होता है अंश मतलब जरास अबिल्कुल जराशी मात्रा इसके कारण आहात व्यक्ति के शरीर की एक चोटी सी चोट से भी रुधिर का निकलना बंद ही नहीं होता है भाई देखो मैंने आपको क्या बोला कि खून निकलना कब बंद होगा जब जो है क्या होगा जब उसके पर ठकका बन जाता है चोट लग जाती है तो ठीक है जब यहां पर चोट बन रही है उसके पर खून जम विरल होती है मतर्ब बहुत रहयर होती है कि नारी रोग ज्रस्त हो जाए यह मीशे वाहग का काम करती यह फैला नहीए काम करती क्योंकि इस प्रकार की नारी की मात्य को कम से कम वाहق और पिता को हीमोफीलिय से ग्रस्त होना पड़ेगा देखो जो एक नारी है ठीके वो रोग ग्रसित कब होगी रोग ग्रसित कब होगी जब यहां जो नारी है इसकी जो माता है इसकी जो माता है वो क्या है वो होगी आपकी वाहक वो होगी आपकी वाहक और जो इसका पिता है ठीके वो क्या होगा रोग ग्रसित ठीके तो ये चीज आपको याद रखने जरूरी है और मुझे लगता है कि ये जो लाइन लिखिये मैंने वो इस एक डाइग्राम में आपको समझ में आ गई होगी कि मैं क्या कहना चारे हूँ। है ना चलो पर अब महरानी विक्टोरिया कि वंशावली में अनेक हीमोफीलिया ग्रplants वंशैस थे। ठीके बहुत सारे थे। हैं जो स्वेम रोग की वाहक थे। सबसे पहले ने विमारे महरानी विक्टोरिया में देखी गई थी ठीके तो अगर महरानी विक्टियोरिया के पूरे वंश की बात करते हैं तो ये क्या थी ये खुद रोग वाहक थी क्या थी ये रोग वाहक ठीके यानि कि इसके पास तो एक्स एक्स था इसके पास क्या था एक्स एक्स था ठीके इसके एक X में क्या आगई थी? गरवड़ी आगई थी ठीके? एक X के जीन में गरवड़ी आगई थी ठीके? जो क्या हुआ? पीडी दर पीडी आगे चलती रही पीडी दर पीडी आगे बढ़ती रही ठीके? तो properly इसका मतलब ये है, इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आई? फटा-फट से मुझे क्लियर करके बताओ बताईए जल्दी हाँ? क्लियर? चलो, ठीके ये देखो, ये हीमोफीलिय जो है हीमोफीलिया में है यहाँ पर क्या है? कि भई ये जो RBC जा रही है ठीके? तो आप इसको देख सकते हो कि यहाँ पर क्या हो रहा है ठीके? चलो फ़र आता है हमारे पास वर्णांदता, वर्णांदता को हम क्या बोलते हैं? कलर ब्लाइडनेस बोलते है क्या बोला हमने इसको कलर ब्लाइडनेस यह क्या होता है color blindness कहलाता है ठीके ओके ठीके ना यह क्या है आपका color blindness है अब यह क्या है यह आपका x-linked गुर्शूत्र विकार है ठीके यह भी क्या है x-linked गुर्शूत्र या क्रोमोजोमल विकार है ठीके यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर क्या है x-linked x-linked सहलगन अप्रभावी विकार ऐसे भी लिख सकते हैं इसको ठीके ऐसे भी लिख लो या फिर ऐसे भी लिख लो दोनों चीज से मैं अब यहाँ पर क्या है क्या दिक्कत आती है बताओ मुझे यहाँ पर क्या दिक्कत आएगी क्या दिक्कत आ सकते है फड़ावर कॉमेंट में बताओ क्या दिक्कत आ सकते हैं यहाँ पर अरे भाई यहाँ पर क्या दिक्कत आएगी कि लाल और हरा रंग जो होता है लाल में हरा रंग जो होता है उसको पहचानने में दिक्कत आती है पहचानने में असमर्थ हो जाते हैं या फिर ठीक है आ समर्थ हो जाते हैं हमको पता ही नहीं चलता है ठीक है यह देखो यहाँ पर लाल और हरा रंग ऐसे combination में दिया हुआ है कि जिसको color blindness होगी वो लाल जैसे मुझे दिख रहा है कि यह लाल यह पीला आगी आपका यह ना ना रंगी आपका तो मेरे को दिख रहा है क्योंकि मुझे चलर ब्लाइडनेस नहीं है थीट्क है तो जिनको ब्लाइडनेस होगी उनको पता नहीं चलेगा कि यह लिखा हुआ अंदर c o l o u r ठीक है हाँ चलो इसको समझते हैं तो ठीक है अब यहाँ पर क्या होता है कि भाई जो नर होता है यहाँ पर जो नर होता है नर क्या है आपका 8% है ना ग्रसित बनेगा ठीके और जो मादा है जो मादा है वो 4% वाहक है सिर्फ ठीके जो नर है वो क्या है 8% ग्रसित बनेगा और जो मादा है वो क्या बनेगी वाहक बनेगी सिर्फ 4% ठीके क्योंकि जो नर है क्योंकि अगर मैं नर की बात करती हूँ तो नर क्या है भाईया एकस वाई है ठीके अगर मैं इस नर की बात करती हूँ आजा नर की बात करती हू तो इसके पास क्या है X Y है यानि कि X के उपर है ये ठीक है तो ये क्या हो गया रोग ग्रसित हो गया है ना ये रोग ग्रसित हो गया है अब यहाँ पर क्या अगर मैं मादा की बात करती हूँ तो मादा के पास क्या है X X है यहाँ पर एक पर गड़बड़ी आ गई है तो यह क्या कहलाएगी यह रोग वाहक कहलाएगी रोग वाहक होगी वही अगर यह दोनों एक्स एक्स पर होगी दोनों एक्स एक्स पर होगी तो यह क्या होगी रोग ग्रसित ठीक है इस तरीके समझो इसको अभी समझ पे आ गया कि भाईया अगर एक x male पे है न तो ये ग्रसित ही रहेगा इसको रोग हो गया लेकिन अगर मादा पे एक पे है तो वो वहाख हो गई और दोनों पे है तो वो क्या हो गई ग्रसित हो गई ठीक ये देखो चलो बढ़िया इसको यहाँ पे समझते हैं कि मैंने कहा रोग ग्रसित नर क्या का मैंने रोग ग्रसित नर ठीक है ये क्या है आपका रोग ग्रसित नर है ठीक है और एक तरफ क्या है स्वस्त मादा स्वस्त मादा ठीक है नर के पास क्या है xy है ये लो अब रोग ग्रसित याने की इस पे x के उपर ये है स्वास्तमादा है मतलब इसके पास कुछ भी नहीं है ऐसा अब इन दोनों को मैंने क्या किया लो युगमक बनाते हैं इनका युगमक कैसे बन गया ये x आ गया ये y आ गया ठीक है x और x आ गया ठीक है अब इनका मैं क्या कराती हूं लो इनका पुनेड़ स्कॉयर बनाते हैं ये लो क्या बनाते हैं इनका पुनेड़ स्कॉयर कहाında है चलो यहां बना लेते हैं ये लो यह हो गया आपका पॉनेट स्कॉयर यह आ गया xx यह आ गया xy ठीक है यह आपका नर है और आपकी मादा है चलो इन दोनों कराया तो क्या मिला हमको ऐसे ठीक इन दोनों कराया तो क्या मिला xy xy ऐसे मिला हमको है ना तो यहाँ पर देखो यहाँ पर यह दोनों क्या है xxx यह दोनों क्या है यह वाहक है यह क्या हुए वाहक हुए ठीक है मादा वाहक ठीक है और यह जो नर की बात हो रही है यह नर कैसे है यह सामानने नर है ठीक है अब देखो फिर से देखो फिर से बना यह देखो ठीक है पहली बार में कहा था एक्स वाई पे था इस बार हमने एक्स पे रखा है ठीक है याने कि जो मादा है उसको हमने क्या बना दिया वाहक बना दिया इस बार ठीक है और यहां पर जो क्या है यहाँ पर कौन था ग्रसित नर था अब जब इन दोनों ये कराई तो हमको क्या मिला यह मिला इन दोनों ये कराई तो यह मिला ठीक है इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ इसका मतलब यहाँ पर यह दोनों जो संतिती बनी यह क्या थी सामान ने थी ठीक, और ये जो एक नर और एक मादा बने है, ये क्या है? कि भाया, ये जो है, ये क्या बन गई, आका की वाहक बन गई, ये मादा, और ये क्या बन गया? ग्रशित हो गया ठीक है? ऐसे ही हुआ है, है न? चलो, यहाँ पर सेखो, एक और चीज़ बताती हूं एक और चीज़ बताती हूँ कि अगर हम इनका क्या बनाएंगे एक पेज जोड़ते हैं यहां पे लो पेज जोड़ा हमने यहां पे ठीक है यहां पर हम बना रहे हैं कि भाईया जो क्या है जो नर है वो क्या है ग्रसित है हमने बोला नर क्या है ग्रसित है इनके बच्चे हुए कितने बच्चे हुए लो यह हो गया यह हो गई यह हो गया ठीक है यह इनके बच्चे हुए अब यहाँ पर क्या हुआ जो मादा थी वो क्या हो गई वाहक हो गई यह नर क्या है ग्रसित हो गया यहाँ पर जो मादा है यह क्या है वाहक हो गई है ठीक है मादा क्या है यहाँ पर वाहक हो गई है ओके चलो और जो दूसरी वाली है है ना जो दूसरी वाली है जो सेकंड न ठीक है, ये जो वाहत थी, इसने एक नॉर्मल लड़के से शादी कर ली, इसने क्या कर लिया, एक नॉर्मल लड़के से शादी कर ली, ये लो, नॉर्मल लड़का आ गया, ठीक है, नर, नॉर्मल है ये, अब इनके संतती पैदा हुई, ठीक है, इनके क्या हो रही है, संतती प लड़की हुई लड़का हुआ अब यहां पर जब यह वाहक है यह नॉर्मल है तो यहां पर जो पुत्री है यहां जो पुत्री है लो यह दोनों क्या बन गए यह बन गई आपकी वाहक और यह क्या हो गया ग्रसित हो गया और यह दोनों क्या हो गया सामानने ठीक है यही हम दोनों ने पढ़ी थी जब क्रिस क्रॉस वंचागती में हमने देखा था ठीक है चलो फिर अब ये पढ़ लेते हैं हमने क्या बात करी क्या बात करी थी हमने कि ये एक लिंग सहलगन अप्रभावी विकार है लिंग सहलगन अप्रभावी विकार है और ये विकार जो है लाल अत्वा हरे वर्ण सम्वेदी शंकू के तुटी पूर्ण होने कारण होता है शंकू मतलब कौन ठीक है उसमें कुछ दिक्कत आ जाती है कुछ गड़बड़ी आ जाती है उसकी वज़े से ये विकार X क्रोमोजोम पर मौजूद कुछ जीनों में उत्परिवर्टन के कारण होता है कि भाई ये X क्रोमोजोम है है ना इसके उपर कुछ जीन्स मौजूद है इन जीन्स में कुछ गड़बड़ी हो जाती है गड़बड़ी ठीक है जब गड़बड़ी हो रही है तभी क्या हो रहा है यहां पर उत्परिवर्तन हो रहा है ठीक है लगबग 8% पुरुष जो मैंने बताया था ठीक है और 4% नारी ठीक है 4% नारी ठीक है मात्रा में ये विकार पाये जाता है ठीक इसका कारण लाल हरी वर्णांदता के लिए उत्तरदाई जीनों का X क्रोमोजोन पर उपस्तित होना होता है ठीक है नर की कोशिकाओं में केवल X क्रोमोजोम होता है पर Nashville के वर्णांद होने की समभावना 50% है ऐसी जो नारी है जो वाहक है उसके पुत्र में 50% चांसे जादा होते हैं कि वो वर्णांद हो जाएगा ठीक है क्योंकि सलगन जीन आप्रभावी है है लेकिन वो आप्रभावी है ठीक अंतह विशम युगमजी जननी स्वयम वर्णांद नहीं होती है क्योंकि वो क्या होती है वाहक होती है क्या होती है वो वाहक होती है इसका मतलब है कि इसका प्रभाव दूसरे विकल्पी अलील के प्रभावी होने कारण निरद हो जाता है या छुप जाता है दिखता नहीं है जो हम लोगोंने मेंडल जी की कहानी में बहुत पढ़ा था ठीक है पुत्री समानता वर्णांद नहीं होगी जो बेटी होती है वो नॉर्मली कभी क्या होगी वर्णांद नहीं होती है वो सिर्फ और सिर्फ क्या होती है वाहक होती है जब तक कि मा वाहक और पिता वर्णांद ना हो यहाँ पर यह टार्म्स एंड कंडिशन्स एप्लाइ होती है टी एंड सी लो स्टार मार्क ठीके तो इस चीज को याद रखना बहुत जरूरी है तो हमने क्या बोला था कि भाईया जो मेंडलिये विकार थे हम बात कर रहे थे मेंडलिये विकारों के बारे में हम बात कर रहे थे ठीक, क्या बात कर थी, हमने, हमने देखा था, अब तक हीमोफीलिया और वर्णादिता, ये दो चीज़े हमने देख ली थी, क्या देखा था हमने, हीमोफीलिया, ये हमने देख लिया था, ठीक, और क्या बात कर ली हमने, वर्णादिता की बात कर ली, है न, ये दोनों के हमने बात कर ले थी दोनों क्या थे एक्स लिंग सहलगन ये क्या थे एक्स लिंग सहलगन क्रोमोजोमल क्रोमोजोमल अप्रभावी विकार ठीक है ना ये हम चीजे पढ़ चुके थे आज हम क्या बात करेंगे आज हम बात करेंगे किसके बारे में आज हम बात करेंगे दात्र कोशिका अरक्तता ठीक है ये बात करेंगे दूसरा फिनाईल कितनूरिया फिनाईल कितनूरिया ठीक है और क्या बात करेंगे हम थैलेसीमिया ठीक है और लास्ट में एक चोट असा टॉबिक है सिस्टिक फ्राई ब्रोसिस ठीक है ये सारे के सारे चीज़े आज हम देखेंगे ये क्या है ये है ये है भाई आपके अलिंग क्रोमोजोम पर होते हैं ये अलिंग क्रोमोजोम पर होते हैं ठीक है पर होते हैं अलिंग क्रोमोजोम मतलब क्या आगया आपका यहां पर हाँ आपका आगया एक्स एक्स ठीक है ये किस पर होते हैं एक्स एक्स पर होते हैं ठीक है चलो ठीक है यहाँ पर ये मांग लेते हैं और ये क्या होते हैं आपके य है लगन क्रोमोजोमल अप्रभावी विकार हमने क्या कहा था यहां पर एक जीन में खराबी आ जाती है यह गडबड़ी हो जाती है यहां पर यह होता है ठीक है अलिंग इसको हम और क्या क्या बोलते हैं और क्या बैछिग को चलिए Barbara को इसको आगे बढ़ा देते हैं इस तरह के देखो यह किया हमारी डियो रीचिया जाती है तो इसको हम क्या बोलते हैं सिकल शेफ्ञा की क्या के बात करने चारे इसके बार मैं बतौ हूँ तो यह क्या है Nordic । अलिंग सहलगन क्रोमोजोमल आप्रभावी विकार ठीक है इसको हम क्या कहते है अलिंग सहलगन क्रोमोजोमल आप्रभावी विकार अब यहाँ पर जानने वाली बात यह है कि जो दोनों जनक होते हैं ठीके, यहाँ पर क्रोमोजोमल में अगर बात करें, तो यह दोनों जनक हैं, है न, वो क्या करते हैं, रोग फिलाने वाले होते हैं, ठीके, रोग फिलाने वाले होते हैं, ठीक, ओके, माल लेते हैं, जब हम नर की बात करते हैं यहाँ पर, जब हम यहाँ पर नर की बात करते है नर और यहाँ पर क्या आगई आपकी मादा तो नर क्या है आपका वाहक ठीक है और मादा क्या है मादा भी वाहक है दोनों की दोनों वाहक है अब हमने क्या बोला कि जब इन दोनों की शादी होगी ठीक है इन दोनों की शादी होगी तो क्या होगा भई 25 से 50% पूरे पूरे च चांसिस होंगे कि जो रोग पीडित क्या होगी संतती पैदा होगी ठीके जो संतती पैदा हो रही है मतलब वो कैसी है रोग पिरित है 25 से 50 पर सिंट पूरे पूरे चांस होंगे इसके जब यह दोनों क्या है नर और माहदा वाहक है ठीके इतनी बात किते बच्छें को clear फड़ावट से बता दो जल्दी से ताकि इसको हम आगे बढ़ा सके अब हमने क्या बोला कि दोनों जो ये हैं जनक रोक के वाहक है अब यहां होता क्या है यहां पर क्या होता है कि भाईये जब हम रक्त की बात कर रहे हैं है ना तो रक्त में क्या होता है हमको मालूम है कि RBC ह होती है और इस RBC में क्या होता है अणू होता है ठीक है इस RBC में एक अणू होता है जिसको हम हीमोगलोबिन बोलते हैं हीमोगलोबिन बोलते हैं जिसको है ना बोलते हैं हीमोगलोबिन है ना हीमोगलोबिन अणू बोलते हैं इसको ठीक है यह क्या होता है लाल रंग का होता है और ये क्या होता है भाई प्रभावी होता है ये अपने आपको दिखाता है ये कैसा है प्रभावी होता है ठीके इतनी बात सब बच्चों को clear पढ़ा वासे थमसब दिखा दो क्लास को शुरू करने के लिए कि भाई हाँ clear हो गिया है थोड़ा energy आ जाएगी जल्दी जल्दी हाई जल्दी चलो आगे बढ़ते हैं हम अब हम के बात करते हैं कि भाई अगर मैं हीमोग्लोबिन की बात कर रही हूं हम अगर मैं हीमोग्लोबिन की बात कर रही हूं हम हीमोग्लोबिन लो मैंने इस हीमोग्लोबिन की अगर बात कर रही है तो हीमोग्लोबिन में क्या होता ह है हीमोग्लोबिन में चार हिम अडू से बना हुआ होता है ठीक है चार हिम अडू से बना हुआ होता है ठीक है जी माल लेते हैं इसमें प्रोटीन चार होते हैं इसका मतलब इसमें चार प्रोटीन होते हैं ठीक है चार प्रोटीन होते हैं यह लए चार प्रोटीन ठीक है चार प्रोटीन में से कैसे होंगे, दो होंगे अलफा प्रोटीन, इस में से दो हो गए अलफा प्रोटीन और दो कौन से हो गए बीटा प्रोटीन, और ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, चेन बनाते हैं, किसकी चेन, प्रोटीन की चेन बनाते हैं, ठीके, जो की अलग-अलग अमीन तो एसिट से बने होते हैं, ठीके, बने होते हैं, ठीके, चलो इसका structure देख लेते हैं, एक बार इसका structure कहता है, मैंने का 4 अणू होते हैं, एक, दो, तीन, और 4, क्या ही Fe, Iron, हमें पता है, Hemoglobin में क्या होता है, Iron होता है, ठीके, Fe, अब इसके उपर भाई, हमने क्या 4 हिम अणू होते हैं, क्या बोलते हैं, चार हिम अणू से बना हुआ होता है, यह रहे 4 हिम अणू, अब इसके उपर हमने क्या बोला, Alpha क्या होता है, Globulin, ठीके, तो इस वाले पर क्या होगा alpha globalin है यह लो इस तरीके से यहां क्या है उपर वाले पर alpha globalin ठीक है उपर यह हो गया और जो नीचे वाले हैं इन दोनों पर इन पर क्या हुआ beta globalin ठीक है चलो ठीक है यह इस तरीके से यहां पर भी ऐसे होती है ठीक है ना चलो इतनी बात सबको clear हो रही है अब यहां पर क्या होता है यहां पर क्या होता है कौन बताएगा मुझे बताओ जल्दी से यहाँ पर क्या होता है हाँ यहाँ पर एक जगा पर क्या होता है अमीरो एसेट मौजूद होते हैं सपोस करते हैं ठीक है अमीरो एसेट मौजूद होते हैं पहले जानलो कि नॉर्मल व्यक्ति की जो आर्बीसी होती है जो नॉर्मल व्यक्ति की आर्बीसी है तो यह यहां पर किया होगा एफी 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 ठीक है यह कि नॉर्मल वेक्ति की रवीची है ठीक है नॉर्मल वेक्ति में रवीची कुछ इस तरीके से होती है लेकिन अगर हम इसकी यहां पर बात करते हैं कि यहां पर मैंने बोला कि यहां पर क्या हो रहा है यह जो चेन है ठीक है ज चटा हिस्थान करना है अपने को था एक दो तीन चार पांच छ्याय आगी आपका पांच यह छाटा इस्थान तो ऎहां ये जो छाटा इस थान यहां पर क्या है हाँ जो देदरोजन चाल का क्यों फोर यहां पर क्या होटा है जी बाल Oz acontec यहाँ पर क्या है आ। अमीनोत'S है भी तो यहाँ पर यह जो अमीनोतÇ ए यहाँ पर क्या होगा गची में यहाँ पर बन जाता है और और यह जगाँ पर यहां गा आपि क्या होता है तो यहां पर क्या हुआ लाइन थिक दो यहां पर क्या हुआ इसकी वजह से वह वा राइए यह जो ही शाप Mussol chef क्यों betadal जाता है क्योंकि पूरे एक sequence में चलेगी यह चीज़े किस sequence में क्या आ रहा है अब जब यहां पर बदलाव हो रहा है कि GAG की जगा GUG आ गया है तो यानि कि यहां पर यह जो hemoglobin का structure है इसमें क्या होगे इसमें बदलावा गया है और जब इसमें बदलावा आएगा तो इसका मतलब वो जो normal RBC बनाई थी मैंने उसमें भी क्या हो जाएगा बदलावा जाएगा ठीक है जब इसके structure है बदलावा आ रहा है तो यहां पर RBC का जो shape है और नॉर्मल RBC मैंने क्या बोला ऐसी होती है ठीक लेकिन जो RBC का shape है वो ऐसे बन जाता है फिर जब बदलावा जाता है ठीक है ठीक है ना इतनी बात clear सबको हां बताओ clear हो गए ना इतनी बात हां तो यहां पर क्या हुआ है सिकल शेप बन गिया है ऐसे ठीक है यह जो सिकल शेप बना है यही क्या कहलाता है सिकल सेल अनेमिया कहलाता है correct इतनी बात कि भाईए हमको यह मालु है कि यहां पर क्या होता है जो चटे स्थान पर यह क्या बोलता है गलूटमीन प्रेजेंट होता है जो सिक्सित स्थान पर क्या मौभ़ू इन सेल आगे बड़ जाता है ठीक है उस change की वह इसे यो आवमिया सिकल शेप हो जाती है इतना याद रखो ठीक है ना चलो आगे बर जाते हैं अब मैं गर इसके लक्षणों की बात करती हूं कि लक्षण कैसे पता चलेंगे आपको कि हां भाईया सिकल सेल एनेमिया हो गया है जैसे कि कभी कोई आप हैवी वर्काउट कर रहे हो ठीक है मैंने क्या मोला कि आप क्या कर रहे ह तो हैवी वर्काउट कर रहे हो है ना हैवी वर्क कर रहे हो ठीक है तब पता चलेगा तब क्या होगा कि जब हम काम करते हैं तो हमको मालूम है हमें ऑक्सीजन की डिमांड होती है बाडी से कि हमारी बाडी को ऑक्सीजन चाहिए तो यहाँ पर क्या होगा यह जो ऑक्सीजन ह उसकी कमी महसूस होगी ठीक है कमी फील होगी या महसूस होगी कुछ भी लिखतो तो इसके कारण क्या होगा जो आरबीसी होगी ठीक है वो ऑक्सीजन की कमी पूरी करने के लिए अपनी जो शेप है वो क्या करेगी चेंज करेगी ठीक है और बाइया यहां क्या महसूस होगा हम कि कोई इंसान क्या कर रहा है दौड रहा है लो दौड रहा है कोई मनुष्य है दौडता है ठीक है तो क्या होगा जो आर बी सी है आर बी सी ठीक है वो कैसी आपकी वो तो सिकल शेप है यह जो आर बी सी है वो तो शिकल शेप है याने कि क्या है भाई यहां पर जो रक्त वाहि नहीं है कैसी होती है रखतवाहिने ऐसी होती है आपकी रखतवाहिने तो जो गोल-गोल है वो तो चली जाएंगी इसमें से लेकिन जो सिकल शेप हो जाएंगी है ना वो तो कहीं फस सकती है है ना वो तो कहीं फस सकती है ठीक तो यह जो रखतवाहिनी है वहां पर क्या होगा यह जो है फर्स जाएगी क्या होती है यह फर्स जाती है तो जब फर्स जाएगी तो सोचो यहां जो ब्लड जाएगा अंदर यहां जो ब्लड ट्रैविल कर रहा है वो केसे जाएगा नहीं जा पाएगा क्योंकि यहां तो ब्लॉकेज हो जाएगा एक के उपर एक एक के उपर है ना तो यहां पर यह होता है ऐसे आपको पता चलता है दो कारणों की वज़े से कि ओक समझ में आ गया है कि हां यह लक्षण दिख रहे हैं हमको बहुत ज़्यादा धकान मैसूस होने लग जाती है ठीक है इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है है ना उमीद करती हो कि सब बच्चों को समझ में आ गई होगी ठीक है चलो फिर देख लेते हैं क्या बोल रहे है है ना यह क्या बोल रहे हैं देखो यहां हेट्रो मतलब अलग अलग तो यहां एच बी ए और एच बी एस दो हैं यहां पर ठीक है तो भाईये यह वेक्टिर रोग मुक्त तो होंगे लेकिन यह रोग के वाहक होते हैं मतलब यह फैला देते हैं उत्व परिवर्टिजीन के संत्तिती में पहुशने की 50% संभावना होती है इस विकार का कारण ही हीमोग्लोबिन अनों की बीटा ग्लोबिन श्रंकला की छटी इस्तिती में एक अमीनो अन्म ग्लोटमिक अन्म ठीक है का वेलाइन द्वारा प्रतिस्थापन होता है ठीक है मैंने यहां बताया था कांग्या वेलाइन वेलाइन के द् त्रतिस्थापनियाने की बदल जाता है ठीके ना क्लियर चलो ओके अब हमारे पास आता है फिनाइल केटनूरिया तो फिनाइल केटनूरिया को हम क्या बोलेंगे ये क्या है एक अलिंग गुर्ण सूत्रिय विकार है ठीके ठीक है मालिया जी हमने ये है अब यहां क्या है यहां पर क्या होता है भाई यहां पर अलिंग सहलग्न क्रोमोजोमल आप्रभावी विकार भी कहते हैं इसको क्या बोलेंगे इसको इसको अलिंग हमने जाना है हमने बात करिये अलिंग सहलग्न है ना क्रोमोजोमल क्रोमो जोमल आप्रभावी विकार यहां पर अच्छा होता क्या है यह देखो यहां पर होता क्या है यहां पर phenylalanine ठीक है, phenylalanine इसके बात करते है है, लो, phenylalanine ये क्या है? amino acid है, amino acid होता है, ठीक है, ये क्या है, हमारी body में तूटता है, break होता है, हमारी body में क्या होता है, यह break होता है ठीक है अलग कलर से लिखती हूं ध्यानते समझना बॉडी में क्या हो रहा है यह break होता है ठीक है तूटता है ठीक ओके जी मान लिया हमने अब तूटेगा तो क्या होगा जब यह तूटता है तो क्या बनाता है यह बनाता है आपका Phenyl, A9 अच्छा हाँ ये क्या है? ये enzyme है ये body में टोट रहा है किसकी वेशे टोट रहा है? इस enzyme की वेशे Phenyl, A9 Hydro Phy coy allen enzyme की presence में ठीक है enzyme की presence में या इसकी उपस्तेती में उपस्तिती, ठीक है, उपस्तिती में, करेक्ट, ठीक है, इस इंजाइम की उपस्तिती में ये क्या हो रहा है, ब्रेक हो रहा है, अब ये ब्रेक हो रहा है, ठीक है, तो ये किसमें चेंज हो रहा है, ये चेंज हो रहा है, चेंज हो रहा है तो किसमें चेंज हो रहा है, चेंज एलनाइन ठीक है ये बॉड़ी में ब्रेक हो रहा है इस इंजाइम की प्रेजेंस में तो ये बदल रहा है ताइरोसिन में अब इसका फाइदा क्या है ये देखो फाइदा क्या है ये इसके रिलीज होने के आगे देख लेते हैं चलो ठीक है ये जो टाइरोसिन है ताइरोसिन इसके मैं अगर फाइदे की बात करती हूँ फाइदा क्या भई ये? डाइजेशन में हेल्प करता है ठीके? फिर एक मेलैनिन पिग्मेंट होता है उसमें हेल्प करता है फिर किसमें क्या? हॉर्मोन्स में हेल्प करता है उनको ठीके? उसके बाद किस में करता है ये किद्नी में करता है ठीक है यहां तक कि जो हमारे मस्तिश्क में मस्तिश्क में काम हो रहा है कारे हो रहा है उसमें भी ये helpful है तो भाई ये इतने सारे काम है इतने सारे काम है इतने सारे चीजों में ये क्या कर रहा है help कर रहा है ठीक है चलो ठीक ठीक है मान लेते हैं ठीक है तो इतने सारे काम यह कर रहा है लेकिन हम इस बिमारी की बात करें तो सोच के देखो अगर किसी व्यक्ति में यह बिमारी है यह बिमारी है तो यहां पर यह जो फिनाइल एलनाइन है ठीक है यह जो फिनाइल एलनाइन हाइड्रोक्सीलेज ठीक है यहां बनाने वाले जीन में क्या होता है यहां पर mutation हो जाता है विलोपन हो जाता है ठीक है क्या हो रहा है विलोपन बोल दो चाहें इसको विलोपन बोल दो mutation बोल दो कुछ भी बोल दो उसके वज़े से क्या होती है इस gene में इसकी वएसे क्या हो रही है। खराबी आ रही है। यहां पर यह जो phenomenal प्रइज को помilling नयुक्ति में और यह जोब दोगाना और कि अज़ंगी morning तुन्यों आइल नाइन अ स्थिक्ष्ट की जिए इनजाईमें अधिका यह जो इनाइल अ य में इसको बनाने वाला जो जीन जाने वाला जो जीन है इसमें क्या हो रहा है मुटेशन हो रहा है उतपरिवर्तन हो रहा है विलोपन हो रहा है थीक है तो जब इस जीन में ये सब चीजें हो रही है तो यहाँ पर ये जो है यहाँ पर इसकी वज़े से क्या होगा यह ब्रेक नहीं करेगा थीक है यह फिनाइ एलनाइन नहीं टूट पाएगा फिनाइल एलनाइन टूट नहीं पाएगा ठीक है टूट नहीं पाएगा ये टूट नहीं पाएगा तो भाईया दिक्कत हो जाएगी क्यों क्योंकि फिर टाइरोसिन भी नहीं बनेगा है ना टाइरोसिन भी नहीं बनेगा फिर तो जब यहीं नहीं तूटेगा इसी के तूटने पर तो टारसिन बन रहा है ये भी नहीं तूटेगा तो ये नहीं तूटेगा तो क्या होगा भाई है ये नहीं तूटेगा तो क्या होगा ये जो फिनाइल एलनाइन है ठीक है ये जो फिनाइल एलनाइन है ये क्या होगा हमारे मस्तिश्क म मस्तिश्क में क्या हो जाएगा जमा हो जाएगा ठीक है मस्तिश्क में क्या है जमा हो जाएगा और ये जो जमा हो जाएगा इसके जमा होने से क्या है मस्तिश्क में दुर्बलता आजाएगी क्या होगी मस्तिश्क में दुर्बलता आएगी जिसके वएसे ये फिनाइल के टेनूरिया रोग हो जाता है अगर मैं इसके लक्षणों की बात करूँ तो लक्षण में हमारे पैस क्या आएंगे लक्षण की बात करते हैं हां तो लक्षण आगे आपका मानसिक दुर्बलता मानसिक दुर्बलता सबसे पहला लक्षण आजाएगा आपका माइन क्या हो जाएगा मतला आपको समझ भी नहीं आएगा सही क्या है गलत क्या है कुछ ड मेलनीन होता है ना ठीकर मेललनीन जो होता है उसका जो प्रड़क्शन थीकर नहीं होगा जिसकी वैश्य क्या होगा पैसा लांई हो मनुझे लाएक तो इतने सब बच्चों को क्लियर हो गई है मुझे नहीं लगता कि इसको समझने में दिक्कत होगी बहुत असाने से बहुत असान शब्दों में समझाया गया है ध्यान राखना हाँ चलो थोड़ा सा पढ़ लेते हैं यह जन्मजात उपापचे तुटी मी अलिंग क्रोमोसोम अप्रभ अजीब सा होता है बिल्कुल अजीब सा होता है रोगी व्यक्ति में फिनाइल एननल अमीनो अमलको टाइरोसिन अमीनो अमने बदलने के लिए आवश्यक एक इंजाइम की कमी हो जाती है जिसके बारे में हमने बात करी थी कौन सा इंजाइम फिनाइल एलनाइन हाइड्रॉक oxylase enzyme, ठीक, ओके, तो इसके बारे में सिर्फ इतना ही, फिर आप भी हमने कहा था कि इसके बाद हम बात करेंगे थैले सीमिया की, तो ये भी क्या है, ये अलिंग सहलगन, ये भी क्या है आपका, अलिंग, सहलगन, chronozomal, आप्रभावी, विकार है, ठीक है, आप्रभावी विकार है ये, ठीक है, clear, ये हम शुरू से ही पढ़ते हैं, क्योंकि हम सारे के सारे जितने भी विकार पढ़ रहे हैं, disorder पढ़ रहे हैं, सब alink सेहलगन वाले ही पढ़ रहे है, तो ये भी उसी में आता है, ठीक है न, फिर क्या है, परिरात्मक विकार है ये, ठीक है, ये क्या है आपका, परि, रात्मक, विकार, है ये, ठीक है, मतलब की क्या है ये मतलब quantitative disorder है ये इसका मतलब क्या हुआ quantitative disorder है इसका मतलब क्या हुआ तो इसका मतलब क्या है चलो जानते हैं समझते हैं ठीक है क्या है इसका मतलब हाँ मतलब की जो alpha global in होता है मतलब जो एलफा ग्लोबुल इन है ठीक है यह जो एलफा ग्लोबुल इन है यहाँ पर क्या है जो बनने वाला जीन है बनने वाला जो जीन है स्वारी बनाने वाला जो जीन है यहाँ पर जो बनाने वाला जीन है उसमें क्या आ रही है गड़बर हो रही है उसमें गरबर हो रही है या खराबी हो रही है कुछ भी बोल सकते हो ठीक है तो भाईया जब इस जीन में खराबी हो रही है तो यह जो अल्फा ग्लोबिलिन है यह बनेगा कैसे सिंपल सी चीज़ है खराबी होगी तो क्या होगा क्या होगा तो प्रोडक्शन नहीं होगा है ना तो क् सेम बिलकुल ऐसा ही किसमे होगा, सेम बिलकुल यही किसमे होगा, यह सारी किसमे होगी भाई, किसमे होगी, वीटा में, वीटा, ग्लोबुलिन, ठीके, इसमे भी सेम यही चीजे रिपीट होगी, जो कि हमारे एल्फा ग्लोबुलिन में हो रहा है, कि इसको बनाने वाले जीन म जब गड़बड या खराबी होगी तो इसका production भी नहीं होगा ठीक है यहाँ पे भी यही होगा अब यह क्या है दो प्रकार के होते हैं देखो यहाँ पे पेज जोड़ लेते हैं काम करते हैं इसको समझने के लिए चलो यह रहा हमारा पेज चुड़ गया यहाँ पे ठीक है अब यह दो प्रकार के होते हैं ठीक है दो प्रकार का दो प्रकार का अलफा ग्लोबुल इन ठीक है दो प्रकार का अलफा ग्लोबल इन ठीक है यह जो जीन होता है यह दो पेर में होता है कैसे होता है यह देखो एक होगी आपका अलफा थैलेसीमिया ठीक है और दूसरा क्या आगया आपका बीटा थैलेसीमिया यह दो चीज़े आ गई आपकी ठीक है चलो ठीक है अब यहां बीटा में क्या होता है जो क्रोमोजोम होता है क्रोमोजोम 11 पर होता है यह यहां पर यह जो बीटा थेले सीमिया है यह क्रोमोजोम 11 पर होता है ठीक और यहां पर क्या होता है यहां पर आपका अल्फा जो अल्फा बीटा बीटा ग्लोबुलिन एक पेर में होता है ठीक है? यह क्या है? एक पेयर में होता है यहां पे जो बीटा ग्लोबिल है नहीं है फिर अगर मैं अल्फा थैले सीमिया की बात कर रहे हूँ है ना? अल्फा थैले सीमिया की बात कर रहे हूँ तो यहां पर अच्क है, यहाँ पे इलफा की बात चल रही ना? एलफा ही था यहाँ पे. कां चला गया? अलफा. चलो, अब इसकी बात करते है. यह कहां मिलता है हमको यह क्रोमोजोम नमबर? नमबर शिक्स्टीन पर मिलता है यह हमको. ठीक है और यह क्या है एक अलिंग गुड़ सूत्र है अलिंग गुड़ सूत्र है ये ठीक है कैसे भई है ये इस तरीके से मिलेगा आपको ऐसे पाए जाएगा ठीक यह chromosome largest पर मिला और यहां पर यह कैसे होगा एक pair में मतलब सिर्फ यहां पर इस तरीके से एक होगा ठीक है और यह क्या है दो line है यह क्या है एक line यहां पर यह होता है simply बस इतना सा जानने वाली चीज़ है ठीक है ना ओके चलो आगे बढ़ते हैं कि यह भी एक अलिंग क्रोमोजोम सहलगन आप्रभावी विकार है ठीक है हमने क्या मोला देखो बीटा गलोबलेंग जीन जो है उसमें एक ही होता है सिर्फ हैना और यह क्या दो हैं देखो यहां पर ठीक है चलो 16 पर क्रोमोजोम 16 पर क्रोमोजोम से लगन अप्रभावी जीन रक्त विकार है जो जनकों से संतती को वजशानोगत प्राप्त होता है यह यानिकी यह भी क्या है भाईया माता पिता से बच्चों में जा रहा है जबकि जनक यूगल के दोन जिससे क्या हो रहा है या जिसमें हीमोग्लोबिन जिसमें हीमोग्लोबिन बनाने वाले ग्लोबिल इनकी किसी एक श्रेंकला अलफा या बीटा की संसलेशन पर कमी आ जाती है संसलेशन दर यानि इसके बनने में कमी आ जाती है ठीक है इतनी बाद सब बच्चे को ख्लियर है है ना चलो very good उसके बाद एक छोड़ा तापिक है इसको वा जरासा है इतना ही समझना है कि cystic fibrosis क्या समझेंगे cystic fibrosis को cystic fibrosis को क्या समझेंगे हमने बात कर लिये भाई ये भी क्या है अलिंग अलिंग सहलगन क्रोमो जोमल अप्रभावी विकार है ठीक है ओके इसमें ये है पहले चीज दूसरा क्या यहां पर क्या होता है जो बनाने वाला जीन होता है जो म्यूकस बनाने वाला जीन है देखो म्यूकस क्या है स्लेश्मा है ना क्या है स्लेश्मा या स्लेश्मा बोल दो बहुत जरूरी है यह हमारी बाड़ी में यह भी तो यह जो जीन होता है इस जीन में क्या हो रहा है? Mutation हो रहा है. Mutation बोलो, उत्परिवर्तन बोलो, विलोपन बोलो, कोई दिक्कत नहीं है. ठीक है? तो यहाँ क्या होगा? जब ऐसा होगा तो यहाँ पर क्या होगा? तो यह क्या होगा? एक जगा जमा होता है, यह जमा होने लगता है, कौन जमा होने लगता है, यह म्यूकस, ठीक है, यह म्यूकस क्या है, उस एक जगा पे जमा होने लग जाता है, और और अविस सी बात है, जज़ जमा होने लग जाएगा तो यह भी क्या करेगा, यह बिमारिया फिलाने या काम कर देता है, ठीके तो cystic fibrosis में यह होता है ओके यहां पर मेंडलिय विकार छोड़ो यहां पर हम बात करते हैं अनुवांशिक विकार की ठीके किसकी बात करते हैं अनुवांशिक विकार की बात करते हैं तो इस अनुवांशिक विकार में आया था मेंडलिय विकार और दूसरा था kromosomal, क्या आया था इसमें? मेंडली आया था है ना? और दूसरा क्या आया था? kromosomal आया था ठीक है या गुरसूत्री ची ह बोल दो कोई फर्रक नहीं पड़ता, दोनों सेमी है kromosomal विकार ठीक है तो यहाँ पर हमें क्या देखा था इन में? जब हमने चर्चा करी थी इनके बारे में क्या चर्चा करी थी बताओ तो भई हमने बात करी थी कि मेंडेलिय विकार या फिर इसको हम क्या बोल सकते हैं जीन विकार या जीनी विकार बोल सकते हैं है ना ये भी बोल सकते हैं आप बोलो कि मैं इंगलिश में लिख दिया है मैं भूल गई थी कि मैंने ये इंगलिश में लिख दिया है पर याद आगिया है मुझे क्या इसको जीनी विकार बोल सकते है क्योंकि जीन में होता है ठीक है या जीन में या डीने है ना जीन या डीने कुछ भी बोल सकते है ठीक है इसमें होता है क्यों कि यह इसमें क्यों होता है जब कोई गड़बड़ी हो जाती है या खराबी आ जाती है खराबी है फिर बढ़िया रही है तब जाके विकार हो रहा था हमने यह बात करी थी ठीड जो हमने बहुत पहले कवर कर चुके हैं बात करते क्रोमोजोमल की ठीड़ की यानि फ्रीविक या इसको हमने दूसरा क्या बोला आऩ ऐस फ्री ए क्लिकार अब यहाँ पर क्या होता है जब गुर्सूत्रे कोमोजोमल विकार की हम बात कर रहें तो यहाँ पर क्या होता है कि भाया डिसॉडर तो है विकार तो है बिमारी तो है लेकिन कैसे कि यहाँ पर क्या होता है जो गुर्सूत्र होते है गुर्सूत्र बोल लो या क्रोमोजोम बोल लो इन में जो संख्या होती है न जितने नंबर होते हैं संख्या में क्या बदलाव आ जाता है या तो वो क्या हो जाएगी अधिक हो जाएगी या क्या होगी कम हो जाएगी या तो वह जादा हो जाएगी या कम हो जाएगी तो क्रोमोजोमल विकार में बेसिकली ये होता है ठीक है? क्लियर इतना है ना? तो हम बात करेंगे भाई इसी चीज़ के बारे में क्रोमोजोमल विकार के बारे में चलो, आगे बढ़ जाते हैं उससे पहले हम कोई समझना जरूरी है कि आसू गुडिता और बहु गुडिता क्या चीज़ है तो ये समझ लेते हैं आसू गुडिता ठीक है बीच में हम पार्टिशन कर देते हैं यहां लिखेंगे हम बहु गुडिता ठीक है चलो अगर मैं असू गुडिता की बात करती हूँ तो इसको हम क्या बोलते हैं एन्यू प्लोईडी इसको हमने क्या बोला एन्यू प्लोईडी ठीक है लो जी इसको हमने बोला एन्यू प्लोईडी फिर बहो गुरिता की बात करते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं पॉली प्लॉइडी ठीक है क्या बोला पॉली प्लॉइडी बोला अब यहां पर अगर असु गुरिता की बात कर रहें तो यहां पर क्या हो रहा है यहां पर जो क्रोमोजोम है है ना या गुर्सूत्र है इसमें क्या हो रही है क्रोमोजोम की या तो कमी हो रही है या फिर अधिक्ता हो रही है या तो कमी आ जाएगी या फिर अधिक्ता आएगी कैसे आएगी ये जानो चलो मैंने बोला कि मेरे पास यह क्या है दो क्रोमोजोम से याने कि 2N है यह ठीक है यहाँ पर क्या होगा अगर एक क्रोमोजोम आके एड हो जा रहा है ठीक है एक क्रोमोजोम आके एड हो जा रहा है तो हमारे पास क्रोमोजोम के संख्या कितनी हो जा रही है बताओ कितनी हो रही है एक दो और यह लाल वाले भी आके यहां पर एड़ हो गया है तो कितनी हो गई है हमारे पास यहां तो दो थी ना लेकिन एक आगे चुड़ गया है तो यहां कितनी हो गई है 3N हो जा रही है यानि कि यहां पर एक अधिक है, ठीके, यहाँ पर एक अधिक है, वहीं अगर मैं बोलू कि एक और example लेती हूँ, कि यह हमारे पास दो chromosome है, यानिकि यह क्या है, 2N है, इस में से 1 क्या हो रहा है, एक minus हो गया है, तो हमारे पास एक यह बचा एक यह बचा ठीके और दूसरा क्या बचा जीеш। यानि कि हमारे पास शर्फ यहां पर N बचेगा तो यहां पर KYA हो रही है। यहां पर कमी आ रही है। ठीके यहां पर क्या आ गई। कमी आ गई। तो basically anubloid में यही होता है, ठीके, इसको इतना समझो, ओके, चलो, अब उधार आजाते हैं, बहुगुडिता में, ठीके, बहुगुडिता में क्या होता है? जो पूरा समुच होता है, वो अधिक हो जाता है, बतलब बहुत सारे, बहुत सारे आड हो जाते हैं, यहां क्या हो र देखो बताती हूँ अभी कैसे होता है मैंने क्या बोला हमारे पास ये 2N है दो क्रोमोजोम है अब इसमें क्या हो रहा है इसमें बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे सोन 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 क्रोमोजोम से एड हो रहा है बहुत सारे नहीं पता कितने सारे हो तक जारे हो तो यहां पर यहां पर यह क्या कहलाएंगे कि भाईया हमने क्या बोला यहां पर बहुत सारे बन जाएंगे क्रोमोजोम बहुत सारे क्योंकि यह दो तो थे हमारे पास लेकिन यहां कितना है यहां तो पता ही नहीं है यह तो पता ही नहीं है, एड होते ही चारे होते ही चारे, तो इस चेक के भी हो सकता है, 9 एड हो जाएं, 10 एड हो जाएं, 11 हो जाएं, 5 हो जाएं, 6 हो जाएं, कि तो नहीं हो सकता है, अपने इसको इन्फाइनेटी मान के चल रहे हैं, कि कुछ भी हो सकता है, नहीं मालू हमको, ठीके, तो यहाँ पर कहें, बहुत सारे अड़ो और हैं, पता ही ने चलता है कितने आड़ोगे हैं, तो वो क्या कहलाएगा? बहु गुडिता, बहु मतलब बहुत, ठीके? हाँ, चलो, यहाँ अ सू गुडिता, अ मतलब एक, या तो एक इसमें अड़ो जाएगा, या फिर एक इसमें less हो जाएगा ठीक है यह है basically तो इतनी बात clear सबको है ना चालो आगे बढ़ते दिव अर्द सूत्री आ जाते हैं है ना और दिव यून सूत्री ठीक है चलो हम पहले इन दोनों को अलग कर देते हैं यह हमारा क्या हो गया दिव अर्द सूत्री ठीक है यह क्या है दिव निव सूत्री ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं अब यह क्या होता है अगर यह जो दिव अर्द सूत्री है इसको हम क्या बोलते हैं टेट्रा स्वामी बोलते हैं इसको क्या बोला टेट्रा स्वामी बोला दियू न्यू सूत्री की बात करेते हैं इसको क्या बोलते हैं नल स्वामी ठीक ओके माल लेते हैं अब यहाँ पर क्या होता है हा दिव अर्द सूतरी याने के ट्रेट्र सोमी में क्या होता है यहाँ पर क्या होता है दो अतिरिक्थ क्या क्रोमोजोमी है क्रोमो सोमिय जोडा शामिल हो जाता है ठीक है? यहाँ पर दो तो हमारे पास है लेकिन दो के साथ साथ क्या है? दो और एड़ हो रहे हैं देखो कैसे आड़ हो रहे है हमारे पास यह दो तो अल्रेडी थे याने कि टू एन थे इसमें दो और एड हो गए हमारे पास हाँ, ऐसे तो हमारे पास total कितने हो गए देखो दो तो already थे हमारे पास है ना, दो और एड हो गए हमारे पास ठीके, तो कितने हो गए ये 4N हो गए ठीके, तो यहाँ पर यह होता है ठीक फिर अगर मैं बात करती हूँ किसकी द्यू न्यू सूत्री ठीक है यहां की बात करती हूँ तो यहां क्या होता है एक जोड़े क्रोमोजोम में कमी आती है कैसे आती है देखो बताती हूँ मैंने बोला कि यह हमारे पास एक जोड़ा है याने की 2N ठीक है 2N है अब यहां पर क्या हो रहा है यह जो पूरा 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 एक जोड़ा है इसी की कमी हो गई है ना एड हो रहा है इसमें ना इसमें से कुछ माइनस हो रहा है पूरा पूरा गायब हो जा रहा है as it is ठीक है पूरा का पूरा गायब हो गया, तो यहां हमारे पास क्या बच क्या जीरो पेर बच गया, है ना, जीरो पेर, लो, ऐसे लिखते हूं, जीरो पेर बच गया हमारे पास, तो यहां पर हमारे पास यह होता है, ठीक है, यहां पर दो add हो रहे हैं, और यहां पर यह पूरे के पूर अब आगे बठते अब देखो आथा क्रोमजोम ये विकार ठीक कि एक या एक से अधिक क्रोमोजोमों की अनुपस्तिती अधिकता या असमानता विन्यास क्रोमोजोम ये कोशिका विभाजन के समय क्रोमेटि एक क्रोमोजोम की अधिकता यहानी हो जाती है उसे असू गुडिता कहते है जैसे ही 21 गुर्ण सूतर की एक प्रती की अधिकता हो दो ठेक्टे की होती है तो वहाँ डाउन सिंड्रोम हो जाता है ठीक है इसी प्रकार एक गुर्षूत्र की हानी से नार्यों में टर्नर सिंड्रोम हो जाता है यहाँ क्या हो गया डाउन सिंड्रोम यहाँ गया और यहाँ क्या गया एक की कमी हो गई तो turner syndrome ठीक है तो याद रखना यह क्या है down syndrome यह क्या है turner syndrome हाँ कोशी का द्रव्य विभाजन ना हो सकने के कारण chromosome का एक पूरा समुच्चे अधिक हो जाता है इसे बहु गुडिता कहते हैं ठीक है कि बहु जो कोशी का द्रव्य का विभाजन होता है ना हो नहीं हो पाता है तो chromosome का एक पूरा समुच्चे जो होता है ठीक है वो जादा हो जाता है बढ़ जाता है तो उसे बहु गुडिता कहते हैं यानि कि पॉलिप्लोईडी कहते हैं यह अवस्ता प्राय पौधों मे पाए जाती है सिर्श पौधों में होती है मानप में chromosome की कुल संक्या 46 याने की 23 जोड़े होती है इन में से 22 जोड़े लिंक सूतर होते हैं और एक जोड़ा लिंक सूतर का होता है जो हम को मालुम है कभी-कभी विर्ले इस है व्यक्ति में क्रोमोजोम का एक अतरिक का एक जोड़ा शामिल हो जाता है कभी-कभी क्या मोला में एक जोड़ा शामिल हो जाता है जिसको हम क्या कहते हैं क्रोमोजोम की दिवी अर्ध सूत्री और नियू सूत्री कहा जाता है ठीक है कि एक जगा जोड़ा शामिल हो गया और एक जगा क्या हो गया पूरा का पूरा हानी हो गया उसका ऐसी परिस्तिति के प्रभाव से व्यक्ति में गंभी रोग हो जाते हैं ठीक है क्रोमोजोम ये विकारों का उधारन का है डाउन सिंड्रोम टर्नर सिंड्रोम ये है तेईस जोड़े ठीक है तेईस जोड़े होते हैं यहां तेईस जोड़ों में क्या होता है चलो देख लेते हैं तेईस जोड़ों में क्या हो गया बाइस जोड़े क्या है हमारे पास 22 जोडे A link chromosome है A link chromosome ठीक है ऐसे है हमारे पास ठीक और एक जोड़ा क्या है link chromosome ठीक है न अब जो 22 जोड़े है यहां क्या है किसी भी एक में कमी आ रही है या अधिकता हो जा रही है ठीके किसी भी एक में इन 22 जोडों में से किसी भी एक में या तो कमी आ रही है या फिर अधिकता ठीके या तो बढ़ रहा है या कमी हो रही है ठीके न और यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर किसी भी, किसी भी प्रकार की अधिकता या कमी, ठीक है ना? किसी भी प्रकार की अधिकता या कमी अब यहां क्या है विकार का नाम अलिंग क्रोमोजोमिय विकार है ठीक है हम जान दें विकार का नाम क्या है यहां पर चो होता है अलिंग क्रोमोजोमिय विकार क्यों क्योंकि यह अलिंग के उपर है 22 जोड़े अलिंग है अलिंग के उपर है इसलिए अलिंग क्रोमोजोमिय व विकार है इसका नाम ठीक है और इसका नाम क्या है लिंग क्रोमोजोमिय विकार क्योंकि यह कहां पर है लिंग क्रोमोजोम पर है इस वज़े से ठीक है अगर मैं इनके दिजीजिस की बात करती हूं मतलब एक्जैम्पल्स की बात करूं तो यहां पर आपका डाउन सिंड्रोम आएगा डाउन सिंड्रोम ठीक है और क्या आगिया आपका डाउन सिंड्रोम में क्या होता है डाउन सिंड्रोम में आपका जो 21 वा गुर्षूत्र होता है ठीक है डाउ 21 वा गुड़ सूत्र है इस 21 वे गुड़ सूत्र में क्या हो रहा है दिक्कत आजाती है ठीक है ना हाँ चलो फिर अगर मैं यहां बात करती हूं तो यहां हमारे पास क्या आता है क्लाइं क्या होता है फेल्टर और दूसरा क्या है आपका Turner Syndrome ठीक है Turner Syndrome अच्छा यहाँ पर क्या होता है आपके जो Chromosome की संख्या है ना वो 47 होती है यहाँ दखना ठीक है 47 आ जाती है जो गुर्सोतर की संख्या है 47 वैसे 46 होती है पर यहाँ पर जुर जाता है एक तो किता आगे है 47 चलो इतना ठीक है सोड़ा समझ लेते हैं Down Syndrome को है ना क्या समझते है अनुवंचिक विकार का कारण 21 वे Chromosome की एक अतिरिक्त प्रतीका आ जाना याने कि 21 वे गुर्ण सूतर पर ठीक है कि वहाँ क्या हो रहा है 21 वे गुर्ण सूतर है ना इस विकार को सरप्रतम Langdon Down ने 1866 में खोजा था रोगी वेक्ती छोटे कदर छोटे गोल सिरका होता है जीब में खाँच होता है मुँ आंचिक रूप से खुला रहता है चोड़ी हतेली में अभी लक्षडिक पल्म कीज होती है शारेरिक मन प्रेरक और मानसिक विकार अवरुद रहता है ठीक देखो इस तरीके से दिखाई देते हैं ये बच्चे जिनको क्या होता है डाउन सिंड्रोम होता है ठीक है डाउन सिंड्रोम वाले बच्चे ऐसे होता है ओके अब आता है लिंक गुण सूत्रिय विकार ठीक है अब इसको सबस्ते है कि भाई हमने का एक male है एक female है ठीक हमने का कि भाईया कौन है एक male एक female है यह आपका male ठीक है और यह रही आपकी female अब इन दोनों की क्या है शादी कराई तो male के पास पता है मैं xy होता है ठीक और female के पास क्या होता है xx होता है ठीक है ना इन दो क्या कराते हैं बश्यों सब्सक्वाराने हो सब्सक्राइब करें एक इसका मगने इसके अब हमने क्या बोला कि चलो कbor बनाके देख ले दिशंग यहां पर हमने क्या बने खंद यहां लो यहां पर हमने क्या में बनें ठीक अब यहां पर क्या हो रहा है कि जब यह बन गए हैं तो यहां पर हमने क्या बोला लिंग गुर्ण सूत्रे विकार की बात हो रही है ठीक कि भाईया जो X Y है यह दोनों क्या है यह तो नॉर्मल है है ना लेकिन हम जब बात यहां गुर्ण सूत्रे विकार की कर रहे हैं त तो यहाँ पर क्या हो गया है ऑर यहाँ पर्य खाली हो गया है कि चलोओ यहां पर 3x जाएंगे एक 0 जाएगा यहां पर 2x और 1y जाएगा यहां पर 0 जाएगा तो जब ऐसे लोगों की शादी हुई है तो यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि जो एक भी संतिति है न वह सही नहीं बनी है जो एक भी बच्चा है यहां पर वो क्या है सही नहीं है सब में कुछ ना कुछ गड़बड है ठीक है तो यहां पर क्या हो रहा है एक क्रोमोजोम की कमी आ रही है एक जगा तो यहां पर एक जगा क्या हो रहा है अगर हम क्या बात करें है देखो मैं अगर x x y की बात करती हूँ तो ये क्या है नर है ठीक है यहाँ पर क्या है जो एक गुर्ण सूत्र है ठीक है यहाँ पर एक गुर्ण सूत्र कैसा है ज्यादा है है ना कौन सा ज्यादा है ये जो x है ठीक है ये बात कर ली यहाँ पर मतलब कितना है 46 प्लास, एक्व raptरा न हो गया है, फोटीशेवण गुनसोतर हो गए, तो अगर इसकी क्रम की बात करेंगे, हम, अगर हम से क्रम की बात करें, क्रम कैसा आए इसका, तो 44 प्लस XXX, TVs, ठीके, यह इसका क्रम आ गया है, यानिकी कितना आ गया इसका, 47 आ गया, है ना, तो जो ऐसे नर बनेंगे जिनमें की 47 आ जाएगा क्रम जिनमें 47 आएगा तो ऐसे नर क्या होते हैं मादा जैसे गुड दिखाते हैं ठीके ना ये क्या करते हैं मादा जैसे गुर दिखाते हैं ये clear इतनी बात चलो एक चीज और संजो कि भई ये हमने क्या बोला कि यहां पर एक भी संतती कैसी है अगर मैं संतती की बात करती हूँ चलो next page पे बता देती हूँ लो तो मैंने क्या बोला यहां पर जो संतती है वो एक भी क्या है सही नहीं है एक भी सही नहीं है यहां संतती में क्या हो रहा है अलिंग गुर्ण सूत्र विकार आ गए हैं अलिंग गुर्ण सूत्र विकार आ गए हैं यहां पर ठीक है कैसे आ गए क्या बोला हमने इसको कि भाया एक जो क्रोमोजोम था एक क्रोमोजोम की कमी आ गई है ना कमी आ गई है एक क्रोमोजोम की क्योंकि यहां तो जीरो आ गई है यहां पर दोनों में एक एक इसमें जादा था एक इसमें जादा था है ना इसमें यह जादा है य अब इस मादा की क्रम की बात करोगे अगर आप क्रम की बात करोगे तो 44 प्लास X0 तो क्या बन गया ये आपका 45 बन गया है अब ये जो महिला है जिसमें 45 है ये जो महिला है जिसमें 45 है ये महिला कैसी होगी इस महिला में क्या होगा ये जो महिला है इसमें अंडे का निर्माण नहीं होता है अंडे का निर्माण नहीं होता है ठीक है और यहाँ पर जो disease हुई है यहाँ पर इस महिला को जो disease हुई है वो क्या है Turner syndrome क्या है यह Turner syndrome ठीक है जिसको हम X O बोलते हैं ठीक है इतनी बात clear सबको है ना मुझे लगता नहीं है कि यहाँ पर किसी को डाउट होना चाहिए क्लियर सबको इतनी बात है ना चलो समझ लेदें एक बार टेक्स के हिसाब से कि इस अनुवंशिक विकार का कारण है जो X chromosome है उसके एक अतरिक प्रतिलीपी जिसके कारण के इंदरक में 47 chromosome हो जाते हैं याने कि एक्स एक्स वाए हो जाता है ठीक है ऐसे व्यक्ति समय गुरुप से तो प्रंधन होते हैं किन्तों मादालक्षन भी व्यक्त हो जाते हैं ऐसे वेक्ति बांज होते हैं उनमें बच्चे नहीं हो पाते हैं ठीके देखो 21 गुर्ण सूत्र पर यहां देखो यहां क्या हो रहा है एक X बढ़ गिया है यहां पर है ना 23 गुर्ण सूत्र पर हो रहा है यह क्या हमारा 23 गुर्ण सूत्र पर हो रहा है यह क्या हमारा 23 गुर् जाएंगे यानी कि XO जाए हैं यह पर एक गायब हो जाए का ऐसी नारी बांज होती हैं क्योंकि हमने बोला इसमें अंडे का निर्मान नहीं होता है क्योंकि अंडश है अल्पवर्दित होते हैं मतलब कि वह डेवलप नहीं होते हैं ठीके और दिट्टे लैंगिंग जो चाप्टर भी खतम कर लिया है ठीक है तो उमीद करती हूं कि इस चाप्टर को समझने में आपको आसानी होगे और खुब मज़ा भी आया होगा ठीक है कोई परशानी हो तो पुराने लिंक उठाके फिर से देख रो एक साथ पूरा चाप्टर देखो के तो मज़ा आएगा लिए ग्लास में तब तक के लिए आप लोग खुश रहें अच्छे से रहें अपना ध्यान रखिए ठीक है बाई बाई